उत्राखण में बारिष ने दिखाया अपना कहे एक दिन की बारिष से सितार गंज हुआ जलमंग आपको बतादें कि उत्राखण में 9 जुलाई तक मौसम बिभाग ने भारिष से अधिक भारी बारिष का अलड़ जारी किया है वहीं तेज बारिष के चलते नदियां और नाले उफान पर हैं वहीं सितार गंज में चंद घंटों की बारिष से हर जगे भरा पानी प्रसासन ने नदी किनारे बसे लोगों को आश्रय इस्तल पर जाने को कहा बताते चले की सितार गंज में चंद घंटों की बारिष ने हर जगे पानी पानी कर दिया और सडके तालाब में तब्दील हो चुकी हैं वहीं वहानों को सडक पर चलने में काफी परिशानियों को सामना करना पड़ रहा है वहीं उपजिला दिकारी कारियाला हो या फिर सामुदा एक स्वास्त किंद चितार गंज पूरे शहर की सडके तालाब में तब्दील हो गई हैं जिससे लोगों का जन जीवन अस्त ब्यास्त हो गया है वहीं इस्तार गंज परिशासन ने नदी किनारे बसे लोगों को आश्रह इस्तर पर सिफ्ट होने के लिए नोटिस देकर अबगत कराया गया है ताकि कोई अन्होनी घटना न खट सके वहीं अगर सितारगन छेते की नदी नालों की बात की जाये तो पहाड पर हो रही परसाथ के बाद नदी नाले उफ़ान पर आने लगी हैं वहीं सितारगन शहर में हर जगय पानी पानी नजर आ रहा है जिससे इस्तारणी परिशासन की मुश्कलें बढ़ सकती है